हेलो नमस्कार, कैसे हो आप सभी भावी नर्सिंग ऑफिसर्स। आई थिंक सभी बहुत बहुत अच्छे होंगे। और आज के इस आज वीडियो के अंदर जो मैं बात करने वाला हूँ आप सभी बच्चों के सामने कि सर AIIMS BSc NURSING का नई EXAM DATE क्या हो सकती है और सर एग्जाम का PATTERN क्या रहने वाला है एम्स 2025 की। तो कोई बच्चा हमारे चैनल से फर्स्ट टाइम यूट्यूब चैनल से जुड़ा है तो इसको Subscribe जरूर कर लेना, बेल आइकन को प्रेस करके, ताकि आपको अपकमिंग हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन मिल पाए। और सर हमारे फॉर्म कब से स्टार्ट हो जाएंगे, तो कंप्लीट डिटेल ना इस आज की एक सिंगल वीडियो के अंदर आपके सामने होने वाली है और पूरी डिटेल मैं आप सभी को बताऊंगा, बिल्कुल कंप्लीटली ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन प्यारे बच्चे, फटाफट। तो और जो बच्चा एम्स की ऑफलाइन तैयारी करना चाहता है तो हमारे ऑफलाइन सेंटर में नए बैच शुरू हो रहे हैं, मैं बता दूंगा इसकी भी। हम सीधे पहले इस पे आते हैं आपके प्यारे बच्चे, एक सीधी लाइन में बताऊं, आपका एग्जाम होगा मार्च, फॉर्म आएंगे आपके मार्च के अंदर और एग्जाम कंडक्ट होगा जून के अंदर। और जून में भी कब कंडक्ट होने के चांसेस आपके 10 से लेकर 12 जून के अराउंड। और आपका एग्जाम होगा दो पारियों में, फर्स्ट एंड सेकंड, दो पारियों के अंदर रहेगा। मतलब दो पारियों मतलब जैसे ये वैसे तो दो पारियों में चलेगा, लेकिन जैसे 8 को एग्जाम है और 9 को, इस तरीके से हुआ था। तो आपका 10, 11, 12 इनमें से कभी भी आपका एग्जाम, एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट हो सकता है प्यारे बच्चे। और आप ऑफलाइन की तैयारी करना चाहते हो, हमारे नए बैच शुरू हो चुके हैं, आ जाओ, अभी मौका आपके पास, अट्ठासी बावन जीरो इकतालीस अट्ठासी नौ और ऑनलाइन के लिए निन्यानवे उनतीस सात सौ छियासी तीन सौ सतहत्तर, इस पर कॉल एंड मैसेजेस करके आ सकते हो प्यारे बच्चे, ठीक है। अब आपके सामने जो ExamPattern क्या होने वाला है, ExamPattern अगर AIIMS BSc NURSING की आप बात करो तो AIIMS BSc NURSING के अंदर प्यारे बच्चे physics, chemistry, biology and GK आएगी। टोटल 100 मार्क्स का आपका पेपर रहने वाले प्यारे बच्चे। 100 मार्क्स में से जो बच्चा कम से कम 65% के राउंड लाएगा वो कॉलेज जाएगा, अन्यथा वो वेट करता रह जाएगा। नेगेटिव मार्किंग होगी आपके पेपर के अंदर, 11th भी आएगी एंड 12th भी आएगी। और अगर आप केवल पैरामेडिकल की बात करना चाहते हो तो उस पैरामेडिकल में जीके नहीं आएगी, बाकी ये तीनों सब्जेक्ट आएंगे। वहाँ पेपर का जो मार्क्स की संख्या है वो कितनी हो जाएगी प्यारे बच्चे, 90 मार्क्स का पेपर आपका रहने वाला है। इस चैनल पर हमने बहुत फ्री क्लासेस डाल रखी है, इस चैनल को जरूर Subscribe कर लेना। पेपर के लिए आपको 2 घंटे मिलने वाले हैं और पेपर में अभी अगर हम लोग बात करें तो इलेवन ट्वेल्थ की आपकी पीसीबी आएगी, तो उसको बहुत अच्छे से पढ़ना है अपडेटेड पीसीबी के साथ। AIIMS BSc NURSING करने के लिए 12th पास होना चाहिए, गर्ल्स होनी चाहिए, 17 ईयर की एज होनी चाहिए, ठीक है। पैरामेडिकल की अगर हम लोग बात करें तो इसमें 12th पास, पीसीबी, मैथ, गर्ल्स, बॉयज सब फॉर्म भर सकते हैं प्यारे बच्चे, ठीक है। और हम बात करें कि ऑफलाइन न्यू फाउंडेशन बैच में आप आ सकते हो, जहां आपको कोचिंग के प्लस हॉस्टल की सुविधाएं आपको देखने को मिलेगी। अट्ठासी बावन जीरो इकतालीस अट्ठासी नौ। और आपके सामने राफेल 3.0 बैच है, उससे आप लोग तैयारी कीजिएगा, बहुत बेहतरीन आपकी प्रिपरेशन हो जाएगी। बहुत अच्छे तरीके से हमारे बैच चल रहा है, रेगुलर लाइव क्लास चल रही है आपकी बिना किसी स्टॉपेज के। तो आज ही जुड़िए और ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ कमेंट करना, सेशन को शेयर करना और अपने सभी बच्चों तक पहुंचाने की कोशिश करना। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, love you to all student. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।